हेलो एवरीबॉडी, मैं Pankaj Soni Pankaj Edutech YouTube channel में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज मैं ग्रो के ऑफिशियल वेबसाइट पर आपका लेकर आया हूं और आज हम डिस्कस करेंगे इंडसलैंड बैंक, जो कि निफ्टी फिफ्टी का एक लार्ज कैप बैंक है और आज की इसकी परफॉर्मेंस जो है 855.25 है और इसका जो आज के दिन गिरावट दर्ज की गई है इसके स्टॉक में वो है 0.69% और आज की तारीख है 27 दिसंबर 2021। वन वीक में इसमें 2.15% की गिरावट दर्ज की गई है। वन मंथ में 7.73% की गिरावट है। वन ईयर में 0.03% की मामूली बढ़त है। थ्री ईयर में 45.77% की गिरावट है और फाइव ईयर में 19.32% की गिरावट है। तो यह एक ऐसा स्टॉक है जिसमें सभी पैरामीटर्स में इसमें गिरावट दर्ज की गई है, चाहे वो वन डे हो, वन वीक हो, वन मंथ है, वन ईयर है, थ्री ईयर है और फाइव ईयर है। इस सब में आपको एक निगेटिव रिटर्न्स देखने को मिल रहे हैं। तो इसमें आप निवेश कहाँ करेंगे जिससे कि आपको अच्छा फ़ायदा हो सके। तो चलिए हम इसकी सपोर्ट लाइन डिस्कस करेंगे कि सपोर्ट लाइन इसकी कहाँ पे बन रही है। तो देखिए ये है इसकी सपोर्ट लाइन और यहाँ से ये शुरू हुआ था। देखिए ये सपोर्ट लाइन, ये सपोर्ट लाइन हो गई और यहीं पर अभी एक रजिस्ट रेजिस्टेंस लिया है और इसको टच करने के बाद ये फिर से इसका स्टॉक प्राइस नीचे की तरफ जा रहा है। तो अभी आप इसमें इस लेवल पर ख़रीदारी कर सकते हैं और आगे जब ये अपने रेजिस्टेंस पर आएगा तो आप प्रॉफिट बुक कर सकते हैं शॉर्ट टर्म में। और लॉन्ग टर्म के लिए मैं अभी आपको बताता हूँ कि लॉन्ग टर्म के लिए आपको क्या करना है। उसके बाद उसके लिए वीडियो में बने रहिए, शुरू से अंत तक वीडियो पूरा देखिए, स्किप मत करिए। वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। मैं इसके टारगेट्स भी बताऊंगा, इसके पूरे फंडामेंटल्स, डिविडेंड, न्यूज सबकी हम चर्चा करने वाले हैं। तो आप आराम से इस पूरे वीडियो को देखिए, तभी आप इसको समझ पाएंगे। तो देखिए इसके ओवरव्यू की हम चर्चा करेंगे। तो ओवरव्यू में इसकी परफॉर्मेंस है, इसका टुडेज लो है 811.50 और टुडेज हाई जो है 861.80। तो ये टुडेज हाई से नीचे ट्रेड कर रहा है। इसका 52 वीक लो है 789 रुपीज़ और 52 वीक हाई है 1252। तो जैसा आप इधर पर देख रहे हैं कि ये अपने 52 वीक हाई से काफ़ी नीचे आ चुका है। अब इसमें ख़रीदारी का मौका बन चुका है और इस अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा आप उठा सकते हैं क्योंकि ये 52 वीक हाई से काफ़ी नीचे अब ट्रेड कर रहा है।
इसका ओपन प्राइस है eight hundred forty three rupees, previous close है eight hundred sixty point one five, volume है इसका one crore twenty three lakh twenty five thousand nine hundred thirty two. तो ये एक लार्ज कैप स्टॉक है और इसका वॉल्यूम भी अच्छा है। ऐसे स्टॉक में ट्रेडिंग और इन्वेस्टिंग करनी चाहिए जिसका वॉल्यूम अच्छा हो और इसमें कभी भी आप खरीदारी कर सकते हैं, बिकवाली कर सकते हैं। आज इसमें one thousand fifty two, fifty four crore की ट्रेडिंग हुई है। कुछ लोगों ने इसमें बाई किया है और कुछ लोगों ने सेल किया है। इस तरह से 1054 करोड़ की इसमें वैल्यू की इसमें ट्रेडिंग हुई है। चलिए हम इसके एनालिस्ट की राय जान लेते हैं कि एनालिस्ट का क्या कहना है इंडस इंडसलैंड बैंक के बारे में। तो जैसा आप देख रहे हैं, एनालिस्ट 90% एनालिस्ट इसको बाई करने की सलाह दे रहे हैं, 10% होल्ड करने की सलाह दे रहे हैं और कोई भी एनालिस्ट इसको सेल करने की सलाह नहीं दे रहे हैं। सभी मानते हैं कि इसमें बाई करके चलना चाहिए और इस स्टॉक पर 39 एनालिस्ट ने आ, इसके फंडामेंटल्स और टेक्निकल की जांच परख की, उसके बाद ही ये रिकमेंडेशन दी है। चलिए अब हम इसके फाइनेंशियल्स को देख लेते हैं। इसका मार्केट कैप जो है sixty sixty six thousand seven hundred crore का है। इसका पी जो है ट्वेंटी वन पॉइंट फाइव फाइव है, ये फेयर वैल्यूएशन पर है। अगर कोई स्टॉक आपको इस पी पर मिलता है तो उसमें खरीदारी के सुनहरे अवसर होते हैं। इसका पीबी जो है 1.53 है, जिससे पता चलता है कि ये स्टॉक जो है अपने इंटरेस्टिंग वैल्यू से डेढ़ गुना पर ट्रेड कर रहा है और ये अच्छा मौका होता है इसमें खरीदारी करने का। इंडस्ट्री पी इसका 12.33 है और इंडस्ट्री इंडसलैंड बैंक अपने इंडस्ट्री पी से कहीं अधिक पर ट्रेड कर रहा है, क्योंकि ये निफ्टी फिफ्टी का एक स्टॉक है और ये एक ग्रोथ स्टॉक है, इसलिए इसका पी अधिक है। आरओई देखें तो इसका रिटर्न ऑन इक्विटी जो है 7.49 है, जो कि कम है। आरओई 12% से अधिक हो, 15% से अधिक हो तो वो स्टॉक अच्छे होते हैं, तो अभी इसका रिटर्न ऑन इक्विटी कम है। EPS fifty point fifty point nine four है, डिविडेंड यील्ड जो है zero point five eight percent है, बुक वैल्यू जो है five hundred eighty five point five two है। चलिए अब इसके फाइनेंशियल को चेक कर लेते हैं, क्योंकि जहाँ भी आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं उसकी फाइनेंशियल को जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी होता है। तो अगर हम सितंबर 20 की बात करें तो इसका रेवेन्यू था eight point seven three two crore. ये सभी फिगर जो हैं करोड़ में हैं। दिसंबर 20 में इनके रेवेन्यू थे 8,887 करोड़, जो कि इसमें मामूली बढ़त दर्ज की गई है। मार्च 21 में इनके रेवेन्यू निकल कर आ रहे हैं 9200। जून 21 में इनका रेवेन्यू और बढ़ गया 9363 और सितंबर 21 में इनकी रेवेन्यू में और बढ़त दर्ज की गई, ये हो गए 9488। तो इनके रेवेन्यू में क्वार्टर ऑन क्वार्टर अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है। चलिए अब हम इसके प्रॉफिट को देखते हैं कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर इनका प्रॉफिट की क्या रिपोर्ट है। तो आप जैसा देख पा रहे हैं बार ग्राफ में क्वार्टर ऑन क्वार्टर इनका प्रॉफिट जो है तेज़ी से इंक्रीज हो रहा है। सितंबर 20 में इनका प्रॉफिट था 663 करोड़, ये सभी फिगर जो है करोड़ में है। दिसंबर 20 में इनका जो प्रॉफिट निकल कर आ रहा है 830, मार्च 21 में इनका प्रॉफिट है 926 और जून 21 में इनका प्रॉफिट है 1016 और सितंबर 21 में 1147। तो प्रॉफिट ये अच्छा कमा रहे हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर। अब हम इनके नेटवर्थ देखेंगे, क्वार्टर ऑन क्वार्टर इनकी नेटवर्थ पर क्या असर हुआ है। तो सितंबर 20 में इनकी नेटवर्थ थी 39,674, मार्च 21 में इनकी नेटवर्थ बढ़कर हो गई 43,501, सितंबर 21 में इनकी नेटवर्थ बढ़कर हो गई 45,326। तो इनके फाइनेंशियल तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग दिख रहे हैं, क्वार्टर ऑन क्वार्टर इसमें अच्छी ग्रोथ हो रही है। तो इनके स्टॉक प्राइस क्यों गिर रहे हैं, ये एक चिंता का विषय है। चलिए हम अब ईयर ऑन ईयर भी चेक कर लेते हैं कि ईयर ऑन ईयर इनकी कैसी परफॉर्मेंस है। तो ईयर ऑन ईयर देखेंगे तो इनके रेवेन्यू में अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिल रही है। जैसे कि 2017 में इनकी रेवेन्यू थी 18,577, 77, 2018 में 22,031, 2019 में इनकी रेवेन्यू बढ़कर हो गई 27,908 और 2020 में इनकी रेवेन्यू बढ़कर हो गई 35,736, 2021 में इनकी रेवेन्यू थोड़ी सी गिरावट आई और वो हो गई 35,501। तो ये एक फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग स्टॉक है। अब देखिए हम इसके प्रॉफिट की बात करेंगे कि इसके प्रॉफिट पर क्या चेंजेस आए हैं ईयर ऑन ईयर। तो जैसा आप देख पा रहे हैं 2017 में इनका प्रॉफिट था 2868, तो 2018 में इनका प्रॉफिट हो गया 3606, बढ़ा हुआ है इसमें इस इस ईयर में। 2009 में इनका प्रॉफिट कम हुआ है 3301 और 2020 में इनका प्रॉफिट बढ़ गया 4458 और 2021 में इनका प्रॉफिट है 2930। तो इस प्रकार इसमें प्रॉफिट में तो ग्रोथ हो रही है और ये अच्छा प्रॉफिट कमा भी रहे हैं। चलिए अब हम इनके नेटवर्थ देख लेते हैं। नेटवर्थ में इनकी भारी तेज़ी के संकेत मिल रहे हैं हमें कि इनका जो नेटवर्थ है ईयर ऑन ईयर काफ़ी तेज़ी से ग्रो हो रहा है। जैसे 2017 में इनका नेटवर्थ था 20,648, 2018 में इनका नेटवर्थ बढ़कर हो गया 23,843। 2019 में इनका नेटवर्थ फिर बढ़ गया 26,687 और 2010 में इनका नेटवर्थ फिर बढ़ गया 34,748 और 2021 में इनका नेटवर्थ में अच्छी खासी बढ़त दर्ज की गई और ये हो गया 43,501। तो चलिए अब हम कंपनी के बारे में जानते हैं कि कंपनी का कामकाज कैसा है, कौन-कौन से कारोबार करती है। तो देखिए, IndusInd Bank Limited, the bank is engaged in banking and para-banking services. The bank is involved in accepting deposits such as saving account, current account and fixed deposit and banking solutions. The bank is engaged in granting loans of various segments such as industries and business and retail loans, financing a range of vehicles, equipment to individuals and, uh, priority sector lending. The bank segment include treasury, corporate, wholesale banking, retail banking and other banking operations. The treasury segment include investment portfolios, profit or loss on sale of investments, profit or loss on foreign exchange transactions, equities, income from derivatives and money market operations. The cooperative wholesale banking segment include lending to and deposits from corporate customers. The retail banking segment includes lending to and deposits from retail customers. The bank operates approximately 1000 branches. The company has operation in India. तो इंडसलैंड बैंक का कारोबार केवल भारत में है और ये full fledge banking service provide करते हैं और लोन, आ, लोन देने का काम करते हैं इंडिविजुअल्स को, और व्हीकल लोन देते हैं, इंडस्ट्री लोन भी देते हैं। तो इन ये पूरी तरह से इस तरह का काम करते हैं। आप देखिए, इनकी पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है इंडसलैंड बैंक लिमिटेड के नाम से है। इसके मैनेजिंग डायरेक्टर मिस्टर सुमंत खतापालिया हैं और इनके ये बैंक जो स्थापित हुई थी उन्नीस सौ चौरानवे में, तो इनको 27 साल हो चुके हैं। पुरानी बैंक है। इनका एनएसई सिंबल है इंडसइंड डीबी के। चलिए अब इनका हम शेयर होल्डिंग देख लेते हैं। शेयर होल्डिंग में जो है फॉरेन इंस्टीट्यूशंस जो हैं इनकी बहुत अच्छी होल्डिंग है। पहला ऐसा मैं स्टॉक दे देख रहा हूँ जहाँ पर फॉरेन इंस्टीट्यूशन की होल्डिंग जो है इनके प्रमोटर से भी ज़्यादा है, तो ये अच्छी बात भी हो सकती है क्योंकि फॉरेन इंस्टीट्यूशंस का अच्छा कंट्रोल है इस पर। प्रमोटर्स की होल्डिंग जो है 16.54% है और रिटेल एंड अदर्स की जो होल्डिंग है इसमें 13.37% है। म्यूचुअल फंड ने भी इस पर अच्छा खासा पैसा लगा दिया है और उस, उसको हम देखते हैं कि म्यूचुअल फंड ने किस म्यूचुअल फंड में इसमें निवेश किया है।
तो देखिए Invesco India dynamic equity fund 2.34 percent की होल्डिंग है, यूटीआई आर्बिट्रेज फंड 2.25 परसेंट की होल्डिंग है, इन्वेस्को इंडिया ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज की 2.15 परसेंट की होल्डिंग है और डीएसपी आर्बिट्रेज फंड की इसमें 2.11 परसेंट की होल्डिंग है। तो चलिए अब हम इसकी कुछ इवेंट्स या डिविडेंड की बात करेंगे कि कंपनी ने कितना डिविडेंड दिया है। तो ये सब भी जानना ज़रूरी है एक इन्वेस्टर के लिए। तो देखिए जो डिविडेंड है 17 अगस्त 2021 को इन्होंने फाइव रुपीज़ पर शेयर का डिविडेंड भी दिया है। अब चलिए हम इसके टारगेट की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज एक जो ब्रोकरेज फर्म है और जिसकी रिपोर्ट्स काफ़ी मायने रखती है और भरोसेमंद भी है, इन्होंने इस इंडसलैंड बैंक पर इंडसलैंड बैंक पर बाई रेटिंग दी है और उसको मेंटेन रखा है और उन्होंने टारगेट टारगेट दिया है 1189 का इन्होंने टारगेट दिया है। तो ये टारगेट इन्होंने दिया है और जो बैंकिंग कंपनी अपडेट है और टारगेट प्राइस जो है इन्होंने बढ़ा दिया है वन थाउज़ेंड फोर हंड्रेड ट्वेंटी का टारगेट प्राइस इन्होंने बढ़ाया हुआ है। तो आप इस स्टॉक को बाई करके चल सकते हैं और ये जब ये टारगेट आ जाए तो 1189 का जब टारगेट आए तो आप पार्ट प्रॉफिट बुक कर सकते हैं और 1420 का टारगेट आ जाए तो आप इसमें फुल प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। तो इस रिसर्च रिपोर्ट को मैं आपके साथ शेयर करूँगा, तो इसको, इस फुल रिपोर्ट को आप पढ़ सकते हैं और इसके फाइनेंशियल को आप देख सकते हैं कि किस बेस पर एनालिस्ट ने इसको बाई रेटिंग दी है, क्योंकि इसके प्रॉफिट अच्छे हैं, इसके फाइनेंशियल अच्छे हैं, फंडामेंटल्स अच्छे हैं और इसके जो प्रॉफिट एस्टिमेट्स हैं वो भी बहुत अच्छे हैं। एस्टिमेशन ई का मतलब यहाँ पर एस्टिमेट किया गया है। इसकी फुल रिपोर्ट आप रीड कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए ये रिपोर्ट आप रीड रीड कर सकते हैं। और पैट पैट यहाँ पर मैं पैट को एक्सप्लेन कर देता हूँ। ये देखिए profit after tax percent growth है। फाइनेंशियल ईयर 17 में इनकी ग्रोथ थी 25 परसेंट, एफ वाई सेवनटीन में फाइनेंशियल ईयर 17 में इनकी ग्रोथ थी 38 परसेंट, एफ वाई एटीन में इनकी ग्रोथ थी 29 परसेंट और एफ वाई नाइनटीन में 5 परसेंट की ग्रोथ, 20 में 4 परसेंट की ग्रोथ और 21 में 34 परसेंट की ग्रोथ हुई है और 22 में फाइनेंशियल ईयर 22 में एक्सपेक्टेड ग्रोथ है 99 परसेंट और एफ वाई ट्वेंटी थ्री में जो एक्सपेक्टेड प्रॉफिट और टैक्स की जो एस्टिमेट किया जा रहा है वो है 35 परसेंट। तो इस रिपोर्ट के आधार पर आपको इंडसलैंड बैंक के शेयर में 40 परसेंट तक की अपसाइड मिल सकती है। आप इस स्टॉक में बाई ऑन डिप्स कर सकते हैं। ये शेयर और आगे चलकर अगर गिरता है five percent, ten percent, fifteen percent, twenty percent, तो इसमें आप खरीदारी करते रहिए और जब भी इसमें रैली आएगी तो आप प्रॉफिट बुक करके इसमें इस स्टॉक में एग्जिट हो सकते हैं। तो आपको ये वीडियो कैसे लगा आप हमें कमेंट कर कर बताइए। इस वीडियो को लाइक करिए जिससे कि दूसरे जो ट्रेडर हैं, इन्वेस्टर्स हैं, वो इस यूट्यूब वीडियो के बारे में जान सकें और उस, उसके, आ, उस वीडियो के माध्यम से इंडसलैंड बैंक के fundamentals, technical research report, आईसीआईसीआई डायरेक्ट securities के जो टारगेट फिक्स हैं उनको जानकारी मिल सके। साथ ही आप इस वीडियो को शेयर करिए अपने दोस्तों मित्रों के साथ और इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। बेल बटन हिट कर दीजिए जिससे कि मेरे आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।